10 अगस्त दोजार्टेई, दोजार्टेई दा बहुत ही महात्तमपूर्देना कैनेडा स्टड़ी वीजा दे ले क्योंके पहली बार होया कैनेडा स्टड़ी वीजा दे जो रूल है उपिछले प्रोग्राम दे नाडो इजी किते गण। अज तक जिनिया भी चेंजस कैनेडा स्टड़ी वीजा दे बेच होया ओ अगर एक प्रोग्राम चल रहा तो इस तो बाद आज़ेडा नेक्स्ट प्रोग्राम आउगा उसनू पिछले प्रोग्राम नाडो अखा ही किता जाओ सो होप है बहुत सारे बच्चे जेडे सिक्स ओवराल वाले होनगे जाब पीटी वाले होनगे टॉफल वाले होनगे सेल्पिप वाले होनगे ओ भी अपना कैनेडा स्टड़ी भी जादा सुपना पूरा कर सकनगे होन की की बड़े बदला 10 अगस्त 2003 होई है सब तो पहला जेडे अकैडमिक आइस वाले स्टूडेंट है वो सिक्स ओवराल बैंड ते अपनी एप्लिकेशन लगा सकते है उनना दे एक मडियूल दे विच्चो 5.5 है एज पर लौ दो मडियूल दे विच्चो 5.5 है दो मडियूल दे विच्चो 6.5 है उनना दा ओवराल स्कोर 6 बन दा तो अपना स्टड़ी वीजा अंडर स्टूडेंट डिरेक्ट स्ट्रीम अप्लाई कर सकते है बट त्यान रभे कॉलेज एंड प्रोग्राम मैटर कर दे है पूर एवरेज दे कॉलेज ने जिनना दा अपा कह सकते हैं रैंकिंग बहुत पूर आजा प्राइवेट कॉलेज ने उनननों लेवल 3 दे बिच ते सक्सेस रेट भी कॉलेज दे लेवल दे कोड़ेंगी ही होगा चाहे तुसी ओवराल 6 से स्टडी वीज अप्लाई कर रहे हो बट तो अड़ा जेड़ा कॉलेज एंड प्रोग्राम सही होना चाहिए दा दूसरे PTE वाले स्टूडेंट PTE दा स्कोर अगर तो अड़ा ओवराल 60 है ता तुसी SDS केटागरी दे लिजिबल हो सकते हो स्टूडेंट डारेक्ट स्ट्रीम दे ली तुसी लिजिबल हो सकते हो सेल पेपला स्कोर तो अड़ा ओवराल 7 है तुसी लिजिबल हो सकते हो Canada Study Visa देली, कैल दा तोड़ा स्कोर है, ओवराल 60 है, तुसी अगेन लिजिबल हो सकते हूँ, Canada Study Visa देली, एंड, TOEFL, IBT, ओवराल 83 ते, तुसी स्टूडेंट डिरेक्ट स्ट्रीम देली, लिजिबल हो, हुन चाहे तो अड़ी, लेंगेज दे, प्रोग्राम दे, बेहाब ते, लिजिबिल्टी बन गी, बट, सिर्फ लिजिबल होना, ते वीजा होना, इस दे बिच बहुत फरके, इस कॉलेज दे रेंकिंग मैटर कर दिया, किस प्रोग्राम दे बिच तुसी अप्लाई कर रहे हो, उस प्रोग्राम दा, तो अड़े, प्रीवियस वर्क एक्स्पिरियेंस, जा प्रीवियस एजूकेशन दे नाल की रेलेवेंसी या, इना गल्लां दा त्यान रखके ही अप्ला कर देनी चाहीं दिया है, क्योंकि 5-6 दिन रह चुके है, तुसी त्यारी हुन करोंगे, तान जाके 10 गस तक तुसी अपनी अप्लिकेशन सब्मिट कर पाऊंगे